दुनिया के सबसे बड़े जंगल दुनिया का सबसे ठंडा जंगल का है तो गलत नहीं होगा ये जंगल 192 वर्ग किलोमीटर में फैला है दोस्तों ये जंगल एमजॉन के जंगलों से कुछ ही दूरी पर है लेगन इसका मौसम अलग होने के गारण ये उनका हिस्सा नहीं है इस जंगल में सोला सो से भी ज्याद अपक्षी मेंधक और अधर अनिमल्स की स्पीसिज रहती है यहां साल भर लगतार बारिश होती रहती है जिस कारण ये जंगल जलिये कीणों से भरा रहता है मलेशिया में वना किना बलू नेशनल पार्क युनेस्को द्वारा हेरिटेज साइट डिकलेर कर दिया गया है दोस्तों ये जंगल 754 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है पहाडों से घिरा ये जंगल डिसनी की किसी फिल्म के सेट जैसा नजर आता है दोस्तों ये पार्क हमेशे टूरिस्ट से भरा रहता है जिसकारण यह मौजूद जानवरों की स्पीसीज धीरे धीरे कम हो रही है लेकिन वो जानवर जो खुंकार और आदमखोर है अब तक सही सलामत है देन के दोरान ये जंगल जितना खुबसूरत लगता है रात में उतना ही डरावन नजर आता है देन ट्री रेन फॉरेस्ट दुनिया के सबसे ख़दरनाक बौधों का घर है ये जंगल बारोसो से भी ज्यादा वर्ग किलोमीटर के ताइरे में फैला हुआ है दोस्तों ये जंगल काफी घुबसूरत है इस करण किसी फिल्म के सेट जैसा नजर आता है ये जंगल दस हजार से भी ज्यादा स्पीसीज का घर है आस्ट्रेलिया का एक बड़ा हिस्सा घेरे इस जंगल में सबी स्पीसीज की तितलिया, चमगादर और हजारों कीडे रहते हैं इसकी पॉपलारिटी को देखते हुए आस्ट्रेलिया सरकार इस जंगल में घूमने के लिए टिकेट चार्च करती है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं, ये दुनिया का सबसे पुराना जंगल है और इसकी उम्र एक सो पैंसेट मिलियन सालों से भी ज्यादा है ये कई सदियों से अपने वजूद में है और डर और रोमांच का एक अनोखा मिक्सर है दक्षिन चीन में फैला ट्रॉपिकल जंगल चाइना और दुनिया के लिए सबसे महचव पुरुन जंगलों में से एक है दोस्तों ट्रॉपिकल जंगल की लंबाई कुल 2402 वर्ग किलोमीटर है और ये चाइना के एक बड़े हिस्से में फैला है ट्रॉपिकल जंगल में 3500 से भी ज्यादा प्रकार के पेड़ पौधे और जानवर पाये जाते हैं जिस कारण ये जंगल साइन्स के पॉइंट से काफी ज्यादा ज़रूरी हो जाता है दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दक्षण एशिया के जैव संतुलन में ट्रॉपिकल रेंफॉरेस्ट का 50 प्रतिशत से भी ज्यादा योगदान है दोस्तों सुन्दर्बन की लंबाई कुल 10,000 वर्ग किलोमीटर से भी ज्यादा है ये पूरे बांगलदेश को ढग देता है और साथी साथ ये भारत के भी कुछ हिस्से में फैला हुआ है दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि योनेसको ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइड खोशित किया है ये दुनिया का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है और सफेद रंग का बाग केवल सुन्दर्बन में ही पाय जाता है गंगा भ्रह्मपत्र डेल्टा होने के कारण सुन्दर्बन काफी ज्यादा डरावना और खूपसूरत नजर आता है ये काफी ज्यादा खौफनाख है जिस कारण ये आने वाले टूरिस्ट को अपनी तरफ अट्रक्ट करता है इंडिया का ये नाशनल पार्क दुनिया के सबसे भैद्वपरन जगहों में से एक है दोस्तो नौर्थ अमेरिका का सबसे बड़ा जंगल टॉंगास है ये जंगल 68,000 किलोमीटर से भी ज्यादा एरिया में फैला हुआ है यानि कि इसका पूरा एरिया श्रिलंका के पूरे एरिया से भी ज़्यादा है दोस्तो नौर्थ अमेरिका के अलास्का क्षेतर में फैला है और आपको जानकर हैरानी होगी कि अलास्का में सोने की कई खाने मौजूद है टूरिस्ट विजट के मामले में ये जंगल दुनिया के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले जंगलों में से एक है हर साल इसे देखने एक करोड से भी ज्यादा लोग आते हैं दोस्तो ए जंगल जानवरों और पक्षियों के साथ ही आदिवासी इंसानों का भी घर है यहां पर 75,000 से भी ज्यादा लोग 32 अलग-अलग आदिवासी समुदाई में रहते हैं दोस्तों इस दक्षन अमेरिका की कुछ देशों में फैला हुआ जंगल है मुखे दोर पर ये चिली और और्जंटीना का हिस्सा है दोस्तों ये एक रेन फॉरस्ट है जिस कारण यहां पर लगातार बारिश होती रहती है इस जंगल में 122 से भी ज्यादा तरह के पौधे पाए जाते हैं लगातार बारिश के कारण यहां पीड़ काफी ज्यादा घने होते हैं इतने घने की सूरज की रोशनी भी जमीन तक नहीं पहुँच पाती दोस्तों यहां कई ऐसे जानवर भी पाए जाते हैं जिनकी प्रजाती विलुप्त होने वाली है तीन, कॉंगो रेन फॉरेस्ट अफ्रिका 20,23,428 वर्ग किलोमीटर एरिया में फैला कॉंगो जंगल आकार में अलासका और दक्षन अफ्रिका से भी ज्यादा बड़ा है दोस्तों कॉंगो में 10,000 से भी ज्यादा स्पीसिस के पेड़ पाए जाते हैं जो कि दुनिया की किसी भी जंगल से ज्यादा है दोस्तों कॉंगो रेन फॉरेस्ट में लगातार बारिश होती है जिस कारण कॉंगो जंगल से होकर बहने वाली नदी में कुल 500 से भी ज्यादा विराइटी की मचलियां पाई जाती है कॉंगो जंगलाकार में जितना विशाल है उतना ही धरावना भी है यह मौझूद पिराना मचलिया, किसी भी इंसान को मिंटों में खत्म कर सकते हैं कॉंगो में ऐसे जनवरों की भरमार है कॉंगो जंगलों में 1000 से भी ज्यादा तरह के पक्षी और 500 से भी ज्यादा तरह के स्तंधरी जानवर पाए जाते हैं दो, दियामजन फॉरेस्ट्स, साउध अमेरिका 70 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला एमजॉन जंगल पूरी दुनिया में जंगलों का राजा माना जाता है दोस्तों ये एक साथ पेरू, ब्राजील, कोलंबिया, बोलीविया, एकवडॉर, सुरिनाम, गुयाना और वेनेजवला जैसे देशों में फैला हुआ है इस जंगल में कई जरने मौझूद है एमजॉन जंगल करोडों पक्षियों और जानवरों का घर है दोस्तों ये दुनिया का सबसे बड़ा रीन फॉरस्ट है इस कारण यहां साल में लगतार बारिश होती रहती है एमजॉन के जंगल जहां जानवरों के लिए स्वर्ग हैं तो वहीं हैं इनसानों के लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं है दोस्तों यहां पर कई ऐसे जानवर पाए जाते हैं जो इनसानों को कच्चा चबा जाने में दम रखते हैं एमजॉन के जंगलों में एमजॉन नदी भी मौझूद है दोस्तो ऐसे मिद भी फैलाए गए हैं कि एमाजान नदी में एनाकॉंडा रहता है एमाजान जंगल ऐसे भायानक मिद का घर है हमारी लिस्ट में नमबर वन पर है टाइगा दोस्तो टाइगा एक करोड़ बीस लाग से भी ज्यादा वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ एक जंगल है टाइगा इशिया में रूस, कैनाडा, यूरोक के कुछ देशों से लेकर नौर्थ अमेरिका तक फैला हुआ है और तो और दोस्तो ये जंगल आंक्टिक महसागर में भी मौजूद है दोस्तो अगर इस जंगल का टोटल एरिया देखा जाए तो टाइगा भारत और चीन के पूरे एरिया से भी ज्यादा बड़ा है दोस्तो टाइगा एक कोल्ड फॉरेस्ट है इस कारण ये हर वक्त काफी ठंडा रहता है टाइगा के कई हिस्सों में लगातार बर्फ गिरती रहती है यहां का टेंपरिचर आसानी से इंसानों की जान ले सकता है इसलिए यहां कुछ ही जानवर सर्वाइफ कर पाते हैं दोस्तों टाइगा का मौसम इतना ज्यादा क्रूशल होता है कि इसे पेड़ भी आसानी से जेल नहीं पाते इसलिए यहां दो से तीन तरह के पेड़ ही पाय जाते हैं तो दोस्तों यह थे दुनिया के सबसे विशाल जंगल दोस्तों खिर आपको इनमें से किसी जंगल में घर बनाने का मौका मिला तो आप कहां जाकर रहेंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन पर क्लिक जरूर करें दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल टॉप टैन हिंदी को सब्सक्राइब जरूर करते हैं धन्यवाद